नमस्कार एक पता नहीं आपने सुनी है या नहीं एक पुरानी कहानी है पहले टाइम बहुत सालों पहले हिंदुस्तान में एक राजा हुआ करता था उसके खिलाफ सारे लोग खड़े हो गए थे पूरी जन्ता सारा का सारा ओपोजिशन उन पर आकरमन कर रहा था और वो टेफलॉन जैसे थे उन पर जितना भी आकरमन करो कुछ होता नहीं था तो थोड़ी साल बाद जो उपोजिशन के लोग थे जो उसको रिजिस्ट कर रहे थे वो एक बाहर एक रिशी बैठा रहता था उसके पास गया उसने कहा कि बताइए हमें बात समझ नहीं आ रहे हम इस राजा पर मतलब 24 घंटा आकरमन करते हैं जनता इसके खिलाफ है कुछ होता ही नहीं है जितना हम इस पर आकरमन करते हैं ऐसा लगता है कि हम गल्थ जगे मतलब तीर मार रहे हैं तो रिशी ने कहा वो काफी मतलब knowledgeable था तो उसने कहा देखिए अच्छली बात क्या है यह जो राजा है इसकी आत्मा इसके अंदर नहीं है इसकी आत्मा वहाँ पे पीछे एक छोटा सा घर है वहाँ पे एक पिंजड़े में एक तोता बैठा है इसकी जो आत्मा है वो उस तोते के अंदर है उस तोते को जाके आप पगड़ लीजिए राजा खत्म हो जाएगा बहुत इंट्रिस्टिंग कहानी है क्योंकि नरेंदर मोदी जी के आत्मा अधानी में है तोता कहीं बैठा है राजा कहीं बैठा है और बहुत समय के लिए सारी की सारी opposition राजे पर टैक कर रही थी मगर असलियत ये है कि राजा राजा ही नहीं है power किसी और के हाथ में है अधानी जी के हाथ में है जैसे ही हम अधानी जी को टच करते हैं intelligence agencies snooping cbi मैं पहले सोचता था number one prime minister number two अधानी number three अमिच्शा actually गलत है number one अधानी number two prime minister number three अमिच्शा अभी हिंदुस्तान की politics हमें समझा गई और अधानी जी बच के नहीं निकल सकते हैं क्योंकि अधानी जी को हमने ऐसे घेरा है तोते को हमने ऐसा पकड़ा है क्यों बचके नहीं निकल सकता है और इसी लिए सारा का सारा हो रहा है distraction politics कि देश की निगा opposition की निगा पिंजरे में बैठा हुआ तोते की और ना चले जाए तो हमें का भी clarity है आप देखिए पूरे opposition के खिलाव यहाँ पे apple का notice आता है मैंने इसको थोड़ा आपके लिए बढ़ा करके दिखाया है देखिए अच्छी तर देखिए यह तोते का काम है इसमें लिखाया है apple believes you are being targeted by state sponsored attackers who are trying to remotely compromise the iPhone associated with your apple ID अब यह मेरे office में सब लोगों को मिला है Venu Gopal जी को मिला है Congress Party में लिस्ट बनी हुई है पवन खेड़ा, सुप्रिया, सितारामी अचूरी, अकिलेश यादव, प्रियंका चतुरवेदी, महुआ मोहित्रा, रागव चड़ा, टियेस सिंग्डेव लिस्ट है और यह सारे के सारे किसी ना किसी तरीके से इस मामले में involved है और देश के युगाओं को मैं समझाना जाता हूँ, बताना चाता हूँ, यहाँ हो क्या रहा है आपका ध्यान कभी इधर ले जाते हैं, कभी उधर ले जाते हैं, कभी इधर ले जाते हैं आपके दिल के अंदर गुस्टा पैदा करते हैं और जब आपके दिल में नफरत आती है गुस्सा आता है जो आपका भविषय है जो इस देश की पूंजी है जो इस देश का धन है उसको उठा के ये लोग ले जाते है अदानी जी को हिंदुस्तान के पोर्ट्स पकड़ा दिये हिंदुस्तान के एरपोर्ट्स पकड़ा दिये मुंबाई एरपोर्ट चाहिए था CBI ED का प्रयोग किया मुंबाई एरपोर्ट दे दिया agriculture में कानून बना दिये अदानी जी के लिए food grains की storage उनके हाथ में infrastructure उनके हाथ में आप सडकों पे चलते हो cement उनके हाथ पे उनके हाथ में तो पूरा पूरा देश ये तीन चार लोगों को पकड़ा रहे हैं नुकसान किसका हो रहा है हिंदुस्तान के युवा का हो रहा है आपसे ये कहते हैं कि आप जाईए पढ़ाई कीजिए आप जाईए IAS बनिए आप जाईए engineer बनिए आप में से 1% engineer बनेगा 1% doctor बनेगा 0.000.0001% IAS बनेगा तो यह आपको जूटे भविश्य की कवाइदा करते हैं और जो आपका धन है आपके आपकों के सामने आप से छीन के लिए जा रहे हैं यह हिंदुस्तान का आज सचाई है कम लोग हैं जो इसके खिलाब लड़ रहे है मगर हम डरने वाले नहीं हैं हम लड़ने वाले लोग हैं हम पीछे नहीं हटेंगे जितनी tapping करनी है करलो कोई फर्ट नहीं पड़ता, मुझे तो कोई फर्ट नहीं पड़ता अगर आपको मेरा फोन चाहिए, मैं दे देता हूँ, आपको उठा के ले लो अब आपके कोई सवाल नहों तो पूछे English, English, English अच्छा, नहीं Hindi में थोड़ा एक लाइन और हिंदुस्तान की जो, का जो भविश्य है उसके लिए सबसे जरूरी चीज नियाए है अगर इस देश में इस देश की जनता को, इस देश की युवाओं को नियाए ना मिले तो ये देश आगे नहीं बढ़ सकता है और मैंने बहुत बार बोला है और मैं बोलता रहूँगा और हम ये काम करके दिखा देंगे कि कास सेंसिस के बिना इस देश के युवाओं को नियाए नहीं मिल सकता और ये पूरा का पूरा डिस्रैक्शन जो हो रहा है जब अधानी जी पैसा चोरी करते हैं, किस से चोरी करते हैं? देश की आम युवाओं से चोरी करते हैं पिछ़ों से चोरी करते हैं गलितों से चोरी करते हैं आदिवासियों से चोरी करते हैं जब अधानी जी कोईले में उस्ट्रेलिया में जब नाव चलती है यहां आती है जब हो over invoicing करते हैं तो अधानी जी किसकी जेब से चोरी कर रहे हैं पैसा जो आप बिजली खरीदते हो उसमें अधानी tax है ट्रेन में आप जाते हैं उसमें अधानी tax है फ्रेट घूमता है उसमें अधानी tax है tax किससे कहां से आ रहा है पिछनों की जेब से दलितों की जेब से आदिवार्शियों की जेब से गरीब लोगों की जेब से छोटे वियापारियों की जेब से और पूरा का पूरा ट्रांसफर इनकी जेब में हो रहा है in English, in English brother see, there's a beautiful story old Indian story there was a king, very nasty king and he was attacking everybody stealing from everybody everybody was disturbed and his opposition would keep trying to fight him nothing would happen to the man keep attacking, keep attacking, keep attacking they were very confused, why is nothing happening to this man what is going on and this went on for a couple of years and then after some time there was this wise man who used to do dhyana outside and so they they went to him and they said, what is going on we keep attacking this man every day we attack this man, nothing happens to this man and the gentleman said, look the reason is that this man's soul is actually somewhere else the frame, the image is of the king but the soul is somewhere else so they asked him, where is the soul and he said, the soul is there in a village in the corner if you go there's a little cage and inside that cage there is a parrot and if you go and you kill that parrot the king will fall and that is exactly what is going on here Mr. Narendra Modi's soul is Mr. Adani and no matter how much we attack Mr. Narendra Modi it doesn't have an effect because the soul is somewhere else and now we've understood this we've understood that the soul is there in the parrot and now we are attacking the soul and that is why all this is going on that is why Apple is sending messages your phone is being targeted by state-sponsored attackers right I used to think that you know there's a ranking people say press people say number one, number two number one Mr. Modi number two Mr. Amitra and actually the ranking is slightly different it's number one Mr. Adani number two Mr. Modi number three Mr. Amit Shah the country will soon realize that the Prime Minister is employed by Mr. Adani and works for Mr. Adani right the examples of this are clear Bombay airport airport that is owned by somebody else state-sponsored agencies attack the owner he surrenders the airport to Mr. Adani Mr. Adani is over-invoicing coal from Australia it leaves Australia it arrives in India the prices doubled no inquiry nothing no ED no CBI nothing who's paying for it when we are using electricity poor people of this country using electricity we're giving Adani tax we're going in the railways we're giving Adani tax so it's very clear what is going on right the wealth of the Indian people is being stolen from them they're being divided they're being made to hate each other and while they're angry they're disturbed they're upset Mr. Adani is basically taking over everything in this country he owns most of the channels that are you know whose cameras these most of these cameras I don't know which ones but half of them at least are owned by Mr. Adani so hello hello Mr. Adani I know you don't like this I know you don't like this type of activity but I must tell you that you are creating a huge amount of anger against yourself in this country the common masses of this country are getting to understand what is going on and it's my duty as a politician as an opposition politician to tell the truth about what is happening in India so if you have any questions yeah Anil sir after Pegasus we have seen this on the phones of several of the Congress leaders and opposition leaders so what's your next step whether will you go to take legal recourse or something like this no the look the last inquiry the last Pegasus inquiry where I mean my name was also there that sort of disappeared right so that tells you that tells you the situation in the country our job as opposition is to make people understand what is going on and I'm very happy that more and more people are understanding what is going on it's very clear and this is clearly a sign of panic right this is clearly I mean this is not just one person this is the whole opposition so this is obviously this is not done by somebody who's not scared or this is not done by somebody who's honest or who believes in themselves this is the work of criminals of thieves only thieves and criminals would want to do this yes time come on time come on time come on जिस तरीके का monopolization हिंदुस्तान में हो रहा है और अधानी जी उसके symbol है सबसे बड़े symbol है और बिलकुल blatant symbol है उससे देश को जबरदस नुक्सान हो रहा है उससे हमारी democracy तूट रही है हमारे लोगों का पैसा चोरी हो रहा है हमारे institutions कलाप्स कर रहे है तो BJP की सरकार और BJP का जो financial system है वो directly linked है उनके साथ बट चुनाओ जीतने से problem resolve नहीं होगा problem resolve करने के लिए और दवाई देनी पड़ेगी Mr. Gandhi, this side sir Sir Sir, you've been raising Adani issue and crony capitalism for quite some time now do you firmly believe that this issue is also resonating and echoing in general public and if yes, are you going to make this important pole plank in 2024 as you made Rafael in 2029 I am, see, you have to understand the way I am coming from okay I am defending the what I consider to be the idea of India I believe a free press I believe independent institutions I believe fair business practices these are all the idea of India and I am defending that idea and I am defending that idea, how? with the truth right, I have a habit of telling the truth I like speaking the truth it gives me happiness and joy right, and that is what I am doing this is a this is not just a political fight this is not just a fight about as I said about going and winning an election this is a much deeper fight one step is winning an election and I am confident that you will see in the next state elections the results right but it is a deeper problem we were enslaved please remember all the young people in this country please remember we were enslaved by a monopoly we became slaves of a monopoly it was called the East India Company it was a foreign monopoly it had partners in India and we are being enslaved by a monopoly again so we are fighting actually for the independence of this country many people are not realizing this right now you will come to realize it but what is going on is a continuation of the freedom struggle the fight against monopoly capital which made our country into a slave country the fight against another the fight against the fight against the fight against साथ-साथ एक opposition के अंदर भी जो एक unanimity आपको बनानी होगी कि anti-adani या monopolism of adani वो भी एक बहुत बड़ी लड़ाई है जो आपको आगे लड़नी है हाँ सही बात है बट देखे जो जिस level का monopolization हो रहा है ठीक है उससे सारे लोगों पर असर पड़ रहा है आप जिजग जिजग के question पूछ रहे हो generally आप ने बट generally जो आप थोड़ा कबरा के questions पूछते हो उसी monopoly का असर है ठीक है कोई gas cylinder 1000 रुपए का दे रहा है उसका linkage है कोईले से उसका भी कारण monopoly अदानी airport में अदानी माल अंदर आता हिंदुस्तान में अदानी तो monopoly का effect सिर्फ political लोगों को नहीं हो रहा है हिंदुस्तान दो दो भागों में बट रहा है एक pro monopoly एक anti monopoly जो अदानी जी के खिलाफ business वाले लोग है वो भी इस बात को समझ रहे है यार anti monopoly तो देश दो parts में divide हो रहा है pro monopoly pro अदानी control and anti monopoly pro people control ठीक है उसमें generally जो opposition की position है broad जो position है वो anti monopoly control है आजी राहूल जी नमशकार आजी आवाज प्रावसानी की शुनाई लेकी है अपि उभी एक pressure है जहांके आपको थाम करने की चखो़श्ट यहार सब्सक्राव तो नहीं वो तो है दूसरों की आवाज है it is not that दूसरों की आवाज नहीं है आप लोग थोड़ा जादा मेरे उपर फोकस कर जाते हो राहुल जी नमश्का राहुल जी नमश्का नहीं नहीं मैं अकेला नहीं हूँ ये एक कॉंसेप्ट है एक आइडिया है हिंदुस्तान का एक आइडिया है करोणों लोग कढ़े मेरे साथ वो अलग बात है कि उनके हातों में लाकों करोड रूपे नहीं है मगों सब खड़े हुए सब को दिख़रा है सब को दिख़रा है देश में क्या हो रहा है अदानी जी as number one सब को दिख़रा है राहूल जी नमश्का पानलाजोर मेरा सवाले थे जा और 20 स्पच़् च्रहां मीरा सवाल है धनीआजया मेरा सवाल मेरा सवाल्यकर निस पक्रवाइश है। प्रशन को लेकर है ह। नहीं है क्नि पेशुन के सिपाड में पर दखारी आप से ज्टरो खुंद मुद्लिंजीन में। अधानी जी एक symbol है जैसे मैंने जैसे आपने कहा मेरा personal नहीं अधानी जी के खिलाब कुछ नहीं है ठीक है मैं structure को देख रहा हूँ और मुझे structure में problem दिख रही है अगर अधानी जी का कोई और नाम होता तो मैं उसके बारे में बोलता तो अधानी जी has become a symbol of monopolization of India and monopolization अब सब जगे पहुँच गया है पहले monopolization business में था अब monopolization railways में आ गया, transport में आ गया, ports में आ गया, airports में आ गया, यहां आ गया, ED CBI में गुजग गया अधानी इस controlling ED and CBI brothers right Bombay airport he got Bombay airport by controlling CBI and ED so he's controlling the country so that is my problem number one अब main बात क्या है कि number one अधानी monopoly number two monopoly जो देश के पिछडे लोग हैं दलित लोग हैं, आदिवासी लोग हैं उनका सरकार को चलाने में करोली नहीं है मैंने उस दिन आप से पूछ दिया, शायद पूछना नहीं था, बट इसमें इस कमरे में कितने पिछले लोग बैठे हैं नहीं अब आप बैठ गए, आया हो, पता है निस पेशल इंवाइट, बट एक ठीक है, आप एक हो ना ठीक है, आपकी आवादी कितनी हैं इंदुस्तान में कितनी होगी अब आप देखिये, आप है, आप है, रिपोर्टर्स, अब आप मुझे बताएए, इंडिया के जो टॉप मीडिया कंपनीज हैं, जो आपको कंट्रोल करती हैं, उन में से ओभी CEO's कितने हैं, Dalit CEO's कितने हैं, आदिवादी CEO's कितने हैं, ओनर्स कितने हैं, zero, zero, अब, this is a huge problem for the country, this is another type of monopoly, so these two monopolies are connected, Adani's monopoly and caste census are directly connected, and what I am trying to do, is show the connection to the people of India, कि ये connected है, कि यहाँ पे 90 लोग हिंदुस्तान को चलाते हैं, उसमें 3 पिछड़े हैं, पिछड़ों की अवादी 50%, बजट का control 5%, आदिवासियों की अवादी 12%, control 0.01%, मतलब 100 रुपे में से 10 पैसे, दलितों का control, 1%, 100 रुपे में से 1 रुपिया, तो this is not acceptable, अगर हम मतलब सूपरपार की बात कर रहे हैं, देश की प्रगती की बात कर रहे हैं, तो ये structure acceptable ही नहीं है, इसलिए मैं कास्सेंस की सवाल उठा रहा हूँ, and कास्सेंसस is what, it's an x-ray, हम ये भी नहीं कह रहे हैं, कि action क्या लेना है, हम ये कह रहे हैं भाईया, पहले x-ray लो, पता लगाओ, इस देश में अदानी कितने हैं, पिछड़े कितने हैं, दलित कितने हैं, आदिवासी कितने हैं, एक बाद data आ जाएगा, उसके बाद हम, जो हिंदुस्तान के development की next step है, revolutionary step है, उसको हम शुरू कर सकेंगे, तो ये मेरा main point है, ये सब symptoms हैं न, ये सब, ये सारे के सारे monopoly के symptoms हैं, और कुछ, और कुछ, मतलब, पूरा का पूरा एक आदमी control कर रहा है, ठीक है, आप हिंदुस्तान के युवाओं को, क्या option देते हो, option देते हो, IS, कितने बनेंगे, 300 बनेंगे, 400 बनेंगे, हर साल, फिर option देते हो, engineer, doctor, lawyer, कितने बनेंगे, एक percent बन जाएंगे, तो 99% लोगों को क्या होगा, अब उन 99% लोगों को रोजगार काउन देते हैं, चोटे बिजनस वाले देते हैं, अब कोई पिश्रा लड़का, कोई दलिज लड़का कहता है, बहिया, मैं चोटा बिजनस चालू करना चाहता हूँ, पंदरा सेकंड नी चलेगा उसका बिजनस क्यों, क्योंकि अधानी खड़ा है, उसको बैंक लोन नहीं मिलेगा, तो ये जो सारी की सारी unemployment है, ये सारा स्ट्रक्चर इस monopoly के कारण हो रहा है, आप बताईए अधानी जी ने हिंदुस्तान के कितने बिजनसेश खटम की हैं, लाकों बिजनसेश उड़ा दी हैं, और बिजनस उड़ाने का क्या मतलब, कि हिंदुस्तान के युवाँ को रोजगार नहीं मिलेगा, तो बड़ा simple combination है, अधानी जी को पैसा दो, हिंदुस्त अधान के युवाँ को रोजगार मत दो, जो उनमें गुस्सा आएगा, उसको गुद्ली गुस्से को और आग दो, और अधानी जी को पैसा दो, ये ये स्ट्रक्चर है, और आप पेकासद से लेके आज तक जिस तर से आप लगा रहे हैं, और जिस तर जिस मादित सामने आप प्रक्चर इस विटारों को सुटर करता हैं, और आप लूगा रहे हैं, उसको बात करना रहे हैं, और इसकी बज़र से जो तैयारिया अधना होती हैं या पार्टी के रहनी की वो प्रक्चर होती हैं, देखिए, एक लेवल पे होता है, एक लेवल पे हमें मीडिया की जरूरत है, हमें सेल फोन की जरूरत है, मतलब यूट्यूब चैनल है, मेरा उसको बंद कर रखा है, मतलब सप्रेस कर रखा है, मेरे ट्विटर को सप्रेस कर रखा है, फेस्बुक को सप्रेस कर रखा है, हम सब जानते हैं, आपको आकड़ी च दुस्री लेवल पर क्या होता है जब ये सारे रास्ते बंद हो जाते हैं तो फिर हमें इनोवेट करने की जरुवत होती है और फिर सचमुच की राजनेती शुरू होती है मतलब ये लोग सोचते हैं कि भाया हम टेकनोलिजी को कंट्रोल करके हिंदुस्तान के युवाओं के अंदर जो दर्द है उसको कंट्रोल कर लेंगे वो नहीं आएगा हाथ हम अड़ाप्ट कर रहे हैं भारजोड़ो इसका एक बहुत अच्छा उधारन है उसमें कोई टेकनोल जी बंद कर दो बंद की इन्होंने पूरा मतलब दम लगा दिया कोई फर्क निपड़ता तो एक्चली जिस लेवल पर हम पहुंच गए हैं मुझे लग रहा है बड़ी इंट्रेस्टिंग बात है मुझे लग रहा है कि पुराने अजार ज्यादा बेनिफिशल हैं ज्यादा को बागने शकता और वब बार्टिपले हो तो अटोग इस अ थीछ कोई पूख आवर्टोटी स के लुड़ति अ गुड़ति हम चारिए हो जदादिए तादिए टुछन वेंफ डिवार्ट इस तादिए टुछन एट सादिए टुछन वेश्वन थात्थ जे विश्टेट इन थ टौन वट and then the concept evolved and the concept spread, the idea spread from Gujarat, which was pure monopoly to the rest of India we have now entered a different politics where the old tools and structures don't work look, this if you had given me this in you know, Manmohan Singh Ji's government time or Vajpayee Ji's government time this was an explosive this was like dynamite it would blow any government to bits if you had given in Vajpayee's government, if you had given me Raphael, I would have blown the government you wouldn't have found the government right, if you had even given me the fact that CBI raids the Bombay airport owners and the thing goes to Mr. Dhani that would have toppled the government right, so the old tools just don't work anymore which means that the structure is broken which means new tools have to come and then new structure has to be built which for me is a very interesting and exciting time because no seriously, because we can construct things that we could never have imagined five years ago seven years ago ten years ago the means that this way is closed here but the great city has opened and if we are thinking about about Hindustan's progress about the so there are very big opportunities so don't think that I am you know feeling low many people feel oh you know very upset कुझे जिए। तर्पिष्ट तर्पिप्ट अफेल देख्ट लॉड़ लगई है अब जा बॉट जाने संदेश्ट बीजिए। लॉड़ एक रॉड़ कॉटिसम चाहिए।